हेलो स्टूडेंट्स, तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 8.3 के क्वेश्चन नंबर थर्ड के बारे में। थर्ड क्वेश्चन हमारे पास एमसीक्यू टाइप है और इस टाइप के क्वेश्चन आपके पास एग्जाम में जरूर आ सकते हैं, क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चन आपके पास कम से कम 15 से 20 के बीच में आते ही आते हैं, तो वहाँ पे इस टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए, तो हमारे पास आ जाएगा देखिए nine secant square minus nine tangent square, हमें दो वैल्यूज गिवन है, नाइन टेंजेंट स्क्वायर ए, इसको हमें निकालना है। तो कैसे करेंगे देखिए, दोनों में हमारे पास नाइन है तो हम नाइन को कॉमन ले लेते हैं, तो हमारे पास बचेगा secant square A minus tangent square A. Secant square A minus tangent square A की वैल्यू क्या होती है हमारे पास वन, और नाइन इंटू वन क्या होता है नाइन, तो इसका आंसर हमारा नाइन आ जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, सेम ऐसे ही हम इसका सेकंड पार्ट करते हैं, one plus tangent theta plus secant theta, और लास्ट में हमारे पास इधर है one plus cot theta minus cosecant theta. चलिए कैसे करेंगे देखिए, वन प्लस इस टेन को ओपन करते हैं sine theta by cos theta में, और सीकेंट को ओपन करते हैं वन बाय कोस थीटा में। ठीक है, ऐसे इधर ओपन कर लेते हैं, कोट को करते हैं cos theta by sine theta में, और इसको कोसिकेंट को लिखते हैं वन बाय साइन थीटा में। क्लियर है। अब इसके बाद यहाँ पे एलसीएम लेंगे, यहाँ भी एलसीएम लेंगे। एलसीएम यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा कोस थीटा। ठीक है, जहाँ पे कुछ नहीं होता उसके साथ एलसीएम की मल्टीप्लाई कोस थीटा, यहाँ पे कोस से कोस कट जाएगा, बचेगा sine theta plus one. Same यहाँ भी हम एलसीएम ले लेते हैं साइन थीटा, ओपन करो इसको, यहाँ पे आ जाएगा sine theta plus cos theta minus one. ठीक है, अब यहाँ पे देखिए आप क्या करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे दोनों की। दोनों की जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपने यहाँ पे थोड़ा सा स्मार्ट तरीके से मल्टीप्लाई करनी है, ये नहीं है कि इसकी मल्टीप्लाई इससे फिर इसके साथ फिर इसके साथ, तो क्वेश्चन बहुत लेंथी हो जाएगा। ठीक है ना, टाइम भी ज़्यादा लगेगा, तो उसमें आंसर आए या ना आए कोई ज़रूरी भी नहीं है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इस पूरे के पूरे फंक्शन को मान लेते हैं एक, और इधर भी इसको पूरे को मान लेते हैं एक, क्योंकि यहाँ भी साइन प्लस और कोस है, यहाँ भी साइन प्लस कोस है। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा ए यानी कि x plus y x minus y. तो यहाँ पे हम ए प्लस बी और ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा सकते हैं, या फिर x प्लस वाई और एक्स माइनस वाई भी बोल सकते हैं आप। ठीक है, तो a plus b a minus b का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, ए स्क्वायर, ये पूरा का पूरा मेरा ए है, ठीक है, a square minus b square, नीचे मेरे पास आ जाएगा कोस थीटा और साथ में साइन थीटा। ठीक है, इस टाइप से आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसको ओपन करेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, क्या फॉर्मूला होता है, a square plus B square plus two A और साथ में बी माइनस वन अपॉन में आ जाएगा मेरे पास साइन थीटा और साथ में कोस थीटा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है sine square plus cos square. Sine square plus cos square की वैल्यू क्या होती है one plus two sine theta cos theta minus one और बाय में आ जाएगा मेरे पास साइन थीटा और साथ में कोस थीटा। ये प्लस वन और माइनस वन कैंसिल हो जाएगा तो मेरे पास फाइनली क्या बचेगा two sine theta cos theta upon में sine theta cos theta. Cos से कोस कट जाएगा, साइन से साइन कट जाएगा, तो हमारे पास फाइनल आंसर क्या आ जाएगा टू आ जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, सेम ऐसे ही हम क्वेश्चन नंबर थर्ड करते हैं इसका। थर्ड में बोला गया हमारे पास secant A plus tangent A और इधर मेरे पास है वन माइनस साइन ए। ठीक है, तो सीकेंट को क्या लिखेंगे हम वन बाय कोस ए और टेन को क्या लिखेंगे साइन बाय कोस ए। ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा वन माइनस साइन ए। यहाँ पे एलसीएम लेते हैं, एलसीएम कितना आएगा हमारे पास कोस ए। ठीक है, दोनों नीचे कोस है तो ऊपर वाली वैल्यूज हम एस टी लिख देंगे वन प्लस साइन ए, यहाँ भी वन माइनस साइन ए। ठीक है जी, करिए इसको ओपन। देखिए यहाँ पे वन प्लस साइन है, यहाँ पे वन माइनस साइन है, तो यानी कि A plus B A minus B क्या होता है A square minus B square, नीचे मेरे पास आ जाएगा कोस ए। ठीक है, वन का स्क्वायर तो वन ही होता है। ठीक है, तो A square minus B square, one का स्क्वायर वन, तो वन माइनस साइन स्क्वायर क्या होता है हमारे पास कोस स्क्वायर और नीचे हमारे पास है कोस ए। एक कोस इससे कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास फाइनल आंसर क्या आ जाएगा कोस ए। ठीक है स्टूडेंट्स, ऐसे ही हम इसका लास्ट पार्ट कर लेते हैं, फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट में हमारे पास है one plus tangent square A, नीचे हमारे पास है one plus cot square A. देखिए वन प्लस टेंजेंट स्क्वायर क्या होता है, वन प्लस टेंजेंट स्क्वायर की वैल्यू होती है सीकेंट स्क्वायर ए और वन प्लस कोट क्या होता है कोसिकेंट स्क्वायर ए। तो हमने यहाँ पे डायरेक्ट रिजल्ट को यूज कर लिया है, क्लियर है। आप चाहें तो साइन कोस करके यूज कर सकते हैं, पर उससे लेंथ ही बहुत ज़्यादा पड़ जाएगा क्वेश्चन। ठीक है ना, एक नंबर का क्वेश्चन है तो आपने ज़्यादा टाइम इसमें खराब नहीं करना है। सीकेंट स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है वन बाय कोस स्क्वायर, ठीक है, और कोसिकेंट की होती है वन बाय साइन। ठीक है, ये साइन ऊपर चला जाएगा तो हमारे पास आ जाएगा साइन स्क्वायर ए, नीचे आ जाएगा मेरे पास कोस स्क्वायर ए, और साइन बाय कोस क्या होता है टेंजेंट स्क्वायर ए। यही हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये इसका आंसर है, इसका आंसर ये रहा और ये हमारा सेकंड का आंसर रहा और ये रहा मेरा फर्स्ट का आंसर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस टाइप से आपके पास क्वेश्चन पेपर में आ सकते हैं। एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि यहाँ पे इसमें ऑप्शन भी गिवन होते हैं और क्वेश्चन भी आपको निकाल के दिखाने पड़ सकते हैं कई बार। ठीक है ना, कई बार एमसीक्यू क्वेश्चन को आप में उसमें आपके पास ऑप्शन भी नहीं गिवन हो सकते हैं, तो आपको ये पूरा का पूरा सॉल्व भी करना पड़ सकता है कई बार एक नंबर में ही। तो ये इसको आप ढीला मत लीजिए, ठीक है ना, आसानी से इसमें अच्छे नंबर आ सकते हैं आपके पास। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो में अगर आप नए थे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को जरूर शेयर करें। ठीक है स्टूडेंट्स, तो पढ़ाई करते रहिए। All the very best.